नवलपूर पुलिस चौकी के समीप अंडा रोल की दुकान से पचास हजार की चोरी देवरिय सलेमपूर कोतवाली छेतर अंतरगत नवलपूर पुलिस चौकी के समीप अंडरोल की दुकान से बीती रात चोरों ने दुकान के पीछे से घात लगाकर उक्त दुकान का शेट तोड़कर अंदर घुसे तथा दुकान में रखा गया लगभग 50,000 मूले का सामान अंडा गैस सिलेंडर चूला रिफाइन तेल कैश शहित अन्य सामान लेकर फरार हो गए बताया जाता है कि दुकानदार सुलेमान पुत्र मुहम्मद अकरम ग्रामदेवरिया उर्फ शामपूर नवलपूर के निवासी हैं वरविगत पांच वर्सों से नवलपूर पुलिस चौकी के समीप बने टीन शेट की दुकान में अंडा रोल बेच कर अपने परिवार का पालन पोशन करते हैं वे रोज की भाती रात त्री दस बजे अपनी दुकान बंद कर घर गए सुँचना मिलते ही दुकांदार अपनी दुकान पर पहुंचा तो देखा कि दुकान का समान बिखरा पड़ा है तथा पीछे से उपर का टीन शेट टूटा हुआ है उक्तपीडित दुकानदार ने दुकान में रखे सामानों की जांचकी तो पता चला कि दुकान से लगभग 50,000 रुपे का सामान गायब है जिसकी सूचना दुकानदार ने नवलपूर पुलिस चौकी प्रभारी को देते हुए चोरी हुए सामानों की बरमादगी की गुहार लगाई पोड़ा दिखा दीजिए सार्ष्टीज यह लोग बोल रहे थे कि आप जादा मत बोलो और मुझे मना कर रहे थे बोलने के लिए मेरा हाग बनता है कि मैं बोलूंगा यहाँ पर यहाँ पर मेरा दुकान है मेरा 65,000 का नुक्सान हो गया है मैं बोले ता होगी मेरा 65,000 का नुक्सान हो गया है और आप ही लोग मता सकते हैं यहाँ पर पुलिस चोकी है और यहाँ पर मेरा दुकान है पुलिस का जिमदारी होता है कि नहीं कि हम लोग के सुरच्छा करें यहाँ पर जब यह पगलवन кот के समय हो गया है मेरा काहँ मेरा ने हो सकता है कभी ट्रक लेके THERE को हो सकता है किना मेरे सालमा के खाहना, बात नुकान ती यह और आप यह कहाली कि कल दुकान क्यवज आप बंकिये थे यह मंगवलार तक्षां एर्था कितने का माल गया है पचास जयार कमाल आपका गया है क्या कहना चाहेंगे आप अप्लिकेशन आपने दिया है अप्लिकेशन दिया है क्या कर रहते हो चोकी इंचाज क्या बोले है क्या समान उप्लप करवा देंगे क्या बोले हैं अप्ला नहीं करेंगे तमारा समान उप्लप करा देंगे नहीं नहीं वो बोले नहीं कर देख रहे हैं यह बोले है पुरा नाम बता हिए मेरा नाम सुलिमान खान है तहां करने वाले हैं क्या बोले हैं